Hello everyone, welcome to Abhimanu IAS. And the students who are registered in Super 5, I hope जैसे जैसे आपकी प्रिपरेशन चल रही है आप लोगों का भी कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ रहा होगा। अभी CSAT के लिए थोड़ा कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ रहा होगा कि हाँ हम कर लेंगे। एंड I promise कि आप लोग इजीली कर लोगे अगर आप step by step preparation करते हो। CSAT इजीली आप क्वालिफाई कर लोगे अगर आप step by step preparation करते हो। तो अभी कुछ क्लासेस हमारी SUPER 5 की हो चुकी है जिसके अंदर नंबर सिस्टम आप लोगों का डिस्कस हो चुका है। यस, नंबर सिस्टम हम डिस्कस कर चुके हैं। इसके अलावा average, profit, Profit and Loss आज डिस्कस करेंगे, percentage, ratio and proportion, okay, coding decoding. तो जिन्होंने ज्वाइन करना है डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, कोई चार्जेस नहीं है इसके, आप इसको ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है। बिल्कुल step by step आप लोगों को गाइड कर रहे हैं। Yes, we are providing you the guidance कि हाँ कैसे प्रिपेयर करना है step by step, कैसे कैसे टॉपिक्स प्रिपेयर करने हैं। Now it's up to you कि आप कैसे करते हो। हाँ, मैं इस चीज की गारंटी लेती हूँ कि अगर आप step by step preparation करते हो, in that case you can easily qualify this CSAT. Okay, हाँ, अगर आप लोगों के छोटे मोटे जैसे जो जैसे क्लासेस के अंदर मैं क्वेश्चंस करा रही हूँ, आपको लगता है हाँ इतना हम कर पा रहे हैं, उस केस के अंदर प्रैक्टिस करो, ठीक है। अगर कंसेप्ट्स क्लियर हैं पर्टिकुलर टॉपिक के then practice, और अगर कंसेप्ट्स क्लियर नहीं है then clear the concepts first. Okay, analyse yourself. Now you are in a stage कि हाँ आप खुद को एनालाइज कर सकते हो, what is my requirement, मुझे क्या चाहिए। चार लोग अगर चार बातें कहते हैं तो सभी की बातों में नहीं हमने बढ़ना, हमने अपना दिमाग यूज करना है कि हमने कैसे प्रिपेयर करना है, ठीक है। मेरी रिक्वायरमेंट क्या है। एक इंसान कह रहा है आपको नहीं जी आप कंप्लीट कोर्स लो, एक कह रहा है कि नहीं नहीं आप माइक्रो वर्सेस लो, एक कह रहा है कि नहीं नहीं सिर्फ टेस्ट सीरीज मस्त है उससे आपका काम चल जाएगा। आप खुद से देखो कि मुझे कितना आता है, क्योंकि हर एक एस्पिरेंट का अलग-अलग दिमाग है, सबकी अलग-अलग नॉलेज है, सबका अलग-अलग बैकग्राउंड है। किसी के लिए मैथ्स इजी है तो किसी के लिए डिफिकल्ट है, छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स भी डिफिकल्ट लगते हैं, ठीक है। तो कोई स्टूडेंट्स को इंग्लिश इजी लगती है तो किसी के लिए इंग्लिश डिफिकल्ट है, किसी के लिए लॉजिकल रीजनिंग इंटरेस्टिंग है, इजी है, तो किसी के लिए वही काफी ज्यादा डिफिकल्ट है। सो एनालाइज योरसेल्फ, पहले खुद को एनालाइज करो एंड then think कि what should you do. Okay, so start करते हैं। तो आज की क्लास के अंदर बेटा डिस्कस करेंगे हम Profit and Loss. Profit and Loss 5 questions हमने डिस्कस करने, देखते हैं। यस, क्या है क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, एक बात मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगी, बार बार रिपीटेडली शेयर करती हूं कि जब हम बात करते हैं CSAT की तो उस केस के अंदर आपको डायरेक्ट की बजाय थोड़ा लॉजिकल क्वेश्चन एग्जाम के अंदर मिलेगा। मीन्स ऐसा नहीं है कि हमें फॉर्मूला लर्न कर लिया तो उसके ऊपर हम कर लेंगे।
थोड़ा लॉजिकल क्वेश्चंस आपको एग्जाम में मिलते हैं और अगर आप लॉजिकली स्ट्रोंग हो और आपकी प्रैक्टिस है, इन दैट केस आप कर लोगे इजीली, है ना। तो अभी देखिए जैसे ये क्वेश्चन है, क्या है question? Cost price of two article is same, दो आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस सेम है, ठीक है। Tradesman gots profit of 40% on first article, कह रहा है एक के ऊपर उसको 40% का प्रॉफिट मिला है। Selling price of second article is 20% less than the first article, जो सेकंड आर्टिकल है उसका प्राइस, जो सेलिंग प्राइस है वो 25% लेस है किससे, पहले वाले से। In that case overall profit percentage क्या है? लास्ट क्लास में भी मैंने आप लोगों को बताया कि परसेंटेज एक ऐसा कंसेप्ट है, अगर उसको आप अच्छे से कर लेते हो ना तो प्रॉफिट एंड लॉस तो अपने आप हो जाएगा, है ना, अपने आप हो जाएगा अगर आप थोड़ा सा लॉजिकली स्ट्रोंग हो। तो देखो जैसे इसके अंदर ही है, अगर हमारे पास में क्या गिवन है, कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस दो आर्टिकल है, let us say one is A one and second is A two. क्या कह रहा है, दोनों का प्राइस क्या है, सेम है, सेम है। हमने कंसीडर कर लिया भाई इसका कितना है, हंड्रेड रुपीज है, इसका भी प्राइस हंड्रेड रुपीज है, कोई प्रॉब्लम। अब आप कहोगे मैडम हंड्रेड क्यों लिया, हंड्रेड इसलिए लिया है सो दैट की कैलकुलेशन इजी हो जाए, because percentage is what, percentage is anything out of hundred, out of hundred, तो कैलकुलेशन इजी हो जाती है। अब उसने क्या कहा, पहले के ऊपर उसको फोर्टी परसेंट का प्रॉफिट मिला है, प्रॉफिट मिला है सौ पे चालीस रुपए का प्रॉफिट मिल गया, दैट मीन्स कि कितने में बेचा उसने, वन फोर्टी रुपीज के अंदर, वन फोर्टी रुपीज में इसका सेलिंग प्राइस कितना हो गया, वन फोर्टी रुपीज। दूसरे का क्या कह रहा है, selling price of second is twenty five percent less than the first, इससे ट्वेंटी फाइव परसेंट लेस है। अब ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना होता है, twenty five percent is equal to one by four, that means कि कितना लेस है, इससे वन बाई फोर लेस है, लेस है दैट मीन्स कि कितना हो गया, ये हो गया अपने पास में थर्टी फाइव, दैट मीन्स कि थर्टी फाइव रुपीज उससे लेस है, लेस है तो कितने का पड़ा उसको, वन जीरो फाइव का, दैट मीन्स कि इसका जो प्राइस है वो कितना आ गया, वन जीरो फाइव। ये बताओ, बिल्कुल सिंपल सा पॉइंट था, twenty five percent, twenty five percent less. वैसे भी अगर हम बात करें तो ट्वेंटी फाइव परसेंट लेस हो गया, दैट मीन्स कि हंड्रेड परसेंट का कितना हो गया, सेवेंटी फाइव परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट, तो वन फोर्टी का सेवेंटी फाइव परसेंट कितना हो गया आपके पास में, वन जीरो फाइव। क्लियर। अब उसने कहा कि बताओ टोटल प्रॉफिट कितना हुआ है, तो अगर हम देखें टोटल सीपी कितना है दोनों का, हंड्रेड हंड्रेड टोटल कितना हो गया, टू हंड्रेड। हाँ जी, एसपी कितना हो गया, टू हंड्रेड एंड फोर्टी फाइव। प्रॉफिट कितना हो गया, हाँ जी प्रॉफिट।
प्रॉफिट कितना हो गया? 200 से टू टू हंड्रेड का टोटल था और टू फोर्टी फाइव में उसको सेल कर दिया था, इसमें कि 45 का प्रॉफिट हो गया। अगर हम प्रॉफिट परसेंटेज की बात करें, परसेंटेज की बात करें तो किस पे फाइंड आउट करेंगे? सीपी पे डिवाइडेड बाई 200। जब परसेंटेज की बात है तो मल्टीप्लाई बाई 100 भी करेंगे, 2, और ये कितना हो गया? साढ़े बाईस परसेंट। क्या आंसर आ गया आपके पास? Option D will be the correct answer, option D will be the correct answer. हाँ जी, अब देखो यहाँ पे लॉजिकल क्वेश्चन था, सिंपल, कोई फॉर्मूला यहाँ पे यूज हुआ। अगर हमारा परसेंटेज का कंसेप्ट है क्लियर तो हम देखो कितना इजीली कर लेंगे इसको, है ना। और थोड़ा सा लॉजिकली भी स्ट्रांग होना चाहिए, सो that कि अब जैसे यहाँ अगर मुझे यही नहीं पता कि हाँ इतने में परचेज किया, इतने में सेल किया तो मुझे प्रॉफिट होगा या लॉस होगा, कितने का होगा, तो फिर तो कुछ कर ही नहीं सकते, है ना। तो लॉजिकली हमने स्ट्रॉन्ग बनाना है अपने आप को। Yes, make yourself logically strong. Okay, next देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है। देखो अब जब हम बात करते हैं सी सेट के एग्जाम की, तो जरूरी नहीं है कि आपको इस तरह से डायरेक्ट ही क्वेश्चन मिलेगा। जैसे ये भी है क्वेश्चन लॉजिकल, बट जरूरी नहीं है कि आपको ऐसे एक स्टेटमेंट मिल गई और चार ऑप्शंस मिल गई, एक ऑप्शन आंसर आ गया तो मुझे कंफर्म हो गया, yes this is the answer. ये देखो क्या है क्वेश्चन, आप आपके पास में डाटा सफिशिएंसी की फॉर्म में क्वेश्चन मिल सकते हैं आपको, मल्टीपल स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन मिल सकते हैं एग्जाम के अंदर। ओके, तो अगर हमारे कंसेप्ट क्लियर है तो हम सारा कर लेंगे, कोई भी इश्यू नहीं आना है। अब जैसे यहाँ पे कह by selling an article what is the profit percent gain, कितना प्रॉफिट मिलेगा, कितना प्रॉफिट मिलेगा। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, five percent discount is given on the list price, पांच परसेंट का डिस्काउंट दे रहे हैं, ठीक है। अब अगर सिर्फ प्रॉफिट यहाँ पे डिस्काउंट डिस्काउंट की बात हो रही तो हम कैसे बताएंगे कि प्रॉफिट कितना हो रहा है, नहीं बता सकते। दैट मीन्स कि सिर्फ वन से तो नहीं आंसर आएगा, और साथ में ऑप्शंस पे भी ध्यान देना। क्या कह रहा है, वन एंड टू, अब वन और टू दोनों को कंबाइन करके देखते हैं। सेकंड क्या, if discount is not given twenty percent of profit is gain, twenty percent profit मिल रहा है कब, जब डिस्काउंट नहीं दे रहे। अब हम कर सकते हैं, अगर हमें पता है कि हाँ यहाँ पे प्रॉफिट और डिस्काउंट दोनों का मुझे पता है तो मैं कर सकती हूँ, है ना। तो जब अगर इस तरह की सिचुएशन है इन दैट केस हम फाइंड आउट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे इसने ये नहीं पूछा प्रॉफिट कितना, उसने क्या कहा प्रॉफिट परसेंटेज कितना है, दैट मीन्स रिलेटिव वैल्यू, पर परसेंटेज में वैल्यू है, यहाँ पे भी परसेंटेज में, यहाँ पे भी परसेंटेज में, वी कैन फाइंड आउट कितना होगा। यस, डायरेक्टली हम यहाँ पे सक्सेसिव लगा के कर सकते हैं। सक्सेसिव क्या कहता है, profit is twenty, discount is five, twenty into five by hundred कितना हो गया, फोर्टीन परसेंट प्रॉफिट।
यस, आंसर आ जाएगा आपके पास 14%। दैट मीन्स कि with the help of first and second we can answer. This is your answer. हाँ, बट अगर मुझे पता ही नहीं है कि हाँ इससे मैं आंसर कर सकती हूँ तो कैसे करेंगे? तो कंसेप्ट तो क्लियर होने जरूरी है, कंसेप्ट सभी ने क्लियर करने। जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं कंप्लीट कोर्स को, तो this is the practice session for that. हाँ जी, प्रैक्टिस अपनी बना के रखेंगे, ऐसा नहीं है कि हाँ जी एक बार हमने सिलेबस कवर कर लिया दैट मीन्स कि हाँ जी हो गया। After covering the syllabus practice आपको बना के रखनी है अपनी, डेली थोड़ा थोड़े क्वेश्चंस करते रहना है, सो that कि आपके जो कंसेप्ट्स हैं वो माइंड में बने रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो क्या है, कह रहा last year mister A bought two paintings, दो पेंटिंग्स उसने खरीदी है। This year he sold them 2000 each, दोनों को तो बीस हजार रुपए में बेच दिया। On one he made 25% profit and on the other he had 25% loss. एक पे 25% का प्रॉफिट हुआ है तो दूसरे पे लॉस हुआ है। तो याद करो मैंने आप लोगों को क्या बताया था कि जब भी इस तरह की सिचुएशन आती है उस केस में क्या होगा, हाँ जी, जब भी इस तरह की सिचुएशन होती है कि हाँ जी सेम प्रॉफिट सेम लॉस आ रहा है, then there will always be loss, हमेशा लॉस होगा, कभी भी प्रॉफिट नहीं होता उसमें। बात आती है कि कितना लॉस होगा, कितना लॉस होगा, ए स्क्वायर बाई हंड्रेड का, ए स्क्वायर बाई हंड्रेड का लॉस होगा, ठीक है ना। तो हमारे पास लॉस परसेंट आ गई और लॉस परसेंट से आप यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हो, बट यहाँ पे ऑप्शंस क्या है, ऑप्शंस तो लॉस परसेंट में नहीं है, है ना। ऑप्शंस यहाँ पे क्या गिवन है, he lost more than 2000, who lost less than 2000, he earned more than 2000, he earned less than 2000। ये तो दोनों कैंसिल आउट हो गया। क्यों? क्योंकि उसने क्या कहा है, एक पे प्रॉफिट हुआ है तो एक पे लॉस हुआ है, दोनों का सेलिंग प्राइस सेम है, तो उस केस के अंदर हम क्या कहेंगे, लॉस ही होगा, लॉस ही होगा उसको। अब यहाँ पे हमने वैल्यू देखनी है कि कितनी बनेगी, तो यहाँ से अगर हम देखें तो बेटा देखो, अगर हम ओवरऑल लॉस की बात करें कितना बनेगा आपके पास में, 25% means A square by 100, that means 6.25%। That means कितना हो गया, अगर हम इसको फ्रैक्शन के अंदर कन्वर्ट करते हैं तो, अ, साढ़े बारह परसेंट होता है आपके पास one by eight, six point two five हो जाएगा आपके पास वन बाई सिक्सटीन, है ना, तो one by sixteen. That means कि अगर ये हमारे पास में सीपी है तो ये क्या है आपके पास में, लॉस है, ठीक है। तो एसपी क्या हो गया, एसपी क्या हो गया आपके पास 15। ये पॉइंट क्लियर है, ये पॉइंट क्लियर है। तो अब यहाँ पे अगर हम देखें तो ये क्या कह रहे हैं, एसपी कितना है, ट्वेंटी पर ट्वेंटी थाउजेंड फॉर ईच। अगर हम ओवरऑल देखें तो twenty thousand, twenty thousand, that means कि forty thousand, forty thousand, that means this 15 is units is equal to 40,000, 1 unit is equal to 40,000 divided by 15। Okay, और यहाँ पे हमने क्या फाइंड आउट करना है, हमने फाइंड आउट करना है 1 की वैल्यू फाइंड आउट करनी, लॉस फाइंड आउट करना है। Loss is equal to 1, calculate करो, कैलकुलेट करो यहाँ से। ओके, तो ये हो गया तीन दूनी छः, अट्ठारह। अगर हम आगे बढ़ते हैं तो ये वैल्यू हम नियर बाई लेते हैं तो क्या बनेगा आपके पास में, अप्रोक्सीमेट अगर मैं देखूँ तो ये हो जाएगा 2667। Okay, and this is more than 2000, more than 2000। तो क्या आंसर आ गया, the loss is more than 2000। Okay, clear है सभी को? कोई माइनर सा डाउट इसके अंदर? अगर कोई डाउट आता है comment in the comment section, ठीक है। जो रजिस्टर्ड कैंडिडेट हैं they can comment in the let us discuss column. Okay, हाँ जी, जो सॉफ्टवेयर का लेटेस्ट डिस्कस कॉलम है वहां पे आप अपना, अ, डाउट डाल देंगे। ओके, यस, अगर वीडियो अच्छी लगी, कुछ समझ आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे, शेयर करेंगे। यू आर द, आप ये कहिए कि, अ, जो स्टूडेंट्स हैं वो फाइनली मोटिवेशन होते हैं टीचर के लिए। Your likes and sharing motivates us. Next देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, क्या है? In a certain store the profit is 320% of the cost price. Yes, अब यहाँ पे 320 देख के हमें लगता है कि हाँ अब क्या हो गया, तो यहाँ पे कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। देखो पहले क्वेश्चन को पूरे को रीड करते हैं, क्या कह रहा है, 320% of the cost price if the cost increase by 25% but selling price remains constant, approximately what percent of the selling price is profit. अब यहाँ पे देखो सारा का सारा डाटा किसमें, परसेंटेज में, ऑप्शंस किसमें, परसेंटेज में। दैट मीन्स कि हम सीधा 100 से क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं, है ना। तो मैं अगर कहती हूँ कि जो सीपी है वो कितना है 100, तो इसने क्या कहा, प्रॉफिट कितना है इस 320%, दैट मीन्स कि कितना हो गया 320 हो गया, प्रॉफिट कितना हो गया 320 हो गया। 320 बाई 100 इंटू 100 कैंसिल आउट करेंगे, फाइनली 320 मिलेगा, ठीक है। दैट मीन्स कि जो एसपी है, एसपी कितना हो गया आपके पास में 420। अब इसने क्या कहा, if the cost increase by 25%, cost that means कि जो नया सीपी है वो कितना हो गया 25% इंक्रीज हो गया, 100 से कितना हो गया 125 हो गया।
But selling price remain constant, selling price यही है, ये कॉस्ट प्राइस है। अब क्या कहा है उसने, उसने ये नहीं कहा कि हाँ जी प्रॉफिट परसेंटेज कैलकुलेट करो। यहाँ पे एक छोटी सी जो लाइन है ना, इसके अंदर भी कुछ छिपा हुआ है, क्या है देखो ध्यान से देखो, approximately what percent of selling price remains constantly, then what percent of selling price, of selling price, of selling price is the profit, is the profit. तो अगर मैं यहाँ पे बात करती हूँ प्रॉफिट की, तो प्रॉफिट कितना आ गया आपके पास में, ये हो गया आपके पास 11 से, अ, 9 और ये हो गया आपके पास में दो सौ पचानवे रुपए, ठीक है, 295 आ गया। अब यहाँ पे किससे कैलकुलेट करना है, of selling price, of selling price. तो हमारा जो रिक्वायर्ड परसेंटेज है वो क्या रहेगी, 295 divided by selling price, and selling price is 420 into 100। Okay करो, ये कैंसिल आउट हो गया, ये हो गया आपके पास में, हाँ जी ये वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ पे देखो पूरे पूरा तो कैंसिल आउट हो नहीं रहा है, पूरे का पूरा तो यहाँ पे बेटा कैंसिल आउट हो नहीं रहा है, वैल्यू नियर बाई जाएगी। अगर हम नियर बाई के अंदर भी देखें, नियर बाई के अंदर भी देखें तो यहाँ पे अगर मैं इसको ले लेती हूँ 7 से अगर करते सात चौके अट्ठाईस, सात दूनी चौदह, इसको ले लेते हैं मैं 294 अगर मैं कंसिडर कर लूँ, अगर मैं कहती हूँ कि हाँ नियर बाई लेना है 249 कर लेते हैं, ये यहाँ जो पे वैल्यू है अप्रोक्सीमेटली अगर मैं देखूँ तो इसको ऐसे लिख सकती हूँ। अब तो मेरे ख्याल में कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो सात से सेवन से सेवन मीन्स अप्रोक्सीमेटली अगर हम यहाँ पे देखें 0 से 0 तो यहाँ पे कैंसिल आउट हो ही गई थी आपकी, कितना हो गया अप्रोक्सीमेटली 70%। अप्रोक्सीमेटली की बात करें, this is not the exact value, exact value will be more than 70% because option में आपको मोर और लेस का ऑप्शन भी मिल सकता है, है ना, तो मोर देन 70% बनेगा आपका। Option B will be the correct answer, option B will be the correct answer. I hope सभी को क्लियर है। हाँ जी, नेक्स्ट है, a shopkeeper sells rice at 10% profit and uses a weight 30% less than the actual measures, then his gain percent. ये जो, अ, डिसऑनेस्ट डीलर वाला जो केस है वो भी इम्पोर्टेंट है, वो भी इम्पोर्टेंट है। तो अब इस तरह का अगर केस आता है तो उसमें आपने सिंपली अपने माइंड में रखना क्या है, मुझे क्या मिला है, या शॉपकीपर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो कि शॉपकीपर ने हमें कितना देने का प्रॉमिस किया है और हमें कितना दिया है। ओके, जो उसने मुझे दिया है, शॉपकीपर ने, शॉपकीपर ने जो कस्टमर को दिया है दैट इज सीपी। शॉपकीपर ने जो प्राइस कस्टमर से लिया है, जिसका प्राइस लिया है, दैट इज एसपी। बस इतना छोटा सा पॉइंट याद रखना है। तो अब यहाँ पे देखो उसने क्या कहा, shopkeeper sales the rice at ten percent profit, that means कि वो क्या कह रहा है हमें कि भाई वन थाउजेंड ग्राम है, मान लीजिए one gram is of one rupee, one gram is of one rupee, मैं आपको टेन परसेंट प्रॉफिट पे बेच रहा हूँ, टेन परसेंट प्रॉफिट पे बेच रहा हूँ, दैट मीन्स व्हाट कि मैं आपको ग्यारह सौ रुपए का बेच रहा हूँ, ठीक है। बट उसने क्या किया, वेट यूज किया thirty percent less, that means कि उसने मुझे कितने का दिया, मुझे इतना दिया, इतना दिया, दैट मीन्स कि जो उसने प्रॉमिस किया यहाँ पे कस्टमर को, तो ये क्या हो गया, हमने प्राइस किसका पे किया है हमने, that means this is SP and this is CP. अब देखो प्रॉफिट कितना आ जाएगा आपके पास में, प्रॉफिट इज फोर हंड्रेड, सीपी के रेफरेंस में फाइंड आउट करोगे इंटू हंड्रेड, कितना आ गया, yes four hundred by seven, four hundred by seven, that means what, fifty seven is to one by seven percent. Okay, so answer will be fifty seven is to one by seven percent. जब आप ये वाली मेथोडोलॉजी यूज करोगे तो इस तरह के क्वेश्चन कभी भी रॉन्ग नहीं होंगे आपके, कभी भी रॉन्ग नहीं होंगे। Okay, so it was all for today. आज की क्लास के अंदर इतना ही डिस्कस करेंगे। अगर आप लोगों को लग रहा है कि हाँ कुछ समझ आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देंगे, ठीक है। अगर आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस की रिक्वायरमेंट है then you can take the practice question through microverses. जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं उनके पास में ये सभी अवेलेबल है, उनके पास सभी अवेलेबल है। जो कंप्लीट कोर्स में भी रजिस्टर है उनके पास भी सभी अवेलेबल है, ठीक है। जो दूसरे स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, तो वो वीडियो लेक्चर्स ले सकते हैं। नियर अबाउट Profit Loss के ट्वेंटी टाइप्स हैं, इसके अंदर सभी, अ, डिस्कस की गई है। अगर कंसेप्ट क्लियर है तो ऑब्वियसली हर टाइप के क्वेश्चन हम कर लेंगे, है ना। तो यहाँ पे कंसेप्ट क्लियर किए गए हैं, साथ में ही प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन का भी वीडियो है इसमें। डन। अगर आपको चाहिए कि प्रैक्टिस क्वेश्चन तो five hundred and forty one practice question are available, जो स्टूडेंट्स लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं। ओके, फिर भी अगर कोई गाइडेंस आपको चाहिए, कोई आपकी क्यूरी है, in that case comment in the comment section, and in the complete course phone number is also available, you can call also. Okay, so thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। तो बने रहिए abhimanu ias के साथ में। Best of luck.